Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Rajasthan GK की एमसीक्यूज़ की जो हमारी सीरीज़ चल रही है, ये इसका नाइन्थ पार्ट है। इससे पहले मैं आठ वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, उसमें आपको Rajsthan gk के काफ़ी सारे एमसीक्यूज़ मिल जाएंगे। उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, आप वहाँ पे जाके उन्हें ज़रूर चेक कीजिएगा। इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे वो आपको RPSC, RSMSSB, Patwar, Reet, constable, group D, इन सारे एग्जाम में हेल्प करेंगे। और भी जो गवर्नमेंट के कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनके लिए ये हेल्पफुल है। आप इस वीडियो को देखने के साथ साथ इसके नोट्स भी बनाते रहिएगा, या फिर जो वन लाइनर नोट्स होते हैं वो बना दीजिएगा, जिसका, जिससे क्या होगा कि आप एग्ज़ाम से जस्ट पहले अगर रिवीजन करते हैं तो आपको रिवीजन में काफ़ी ईजी रहेगा, क्योंकि एंड टाइम में आप पूरी वीडियो नहीं देखने वाले। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम राजस्थान की कृषि से रिलेटेड एमसीक्यूज़ के बारे में देखेंगे। राजस्थान की कृषि, तो सबसे पहला क्वेश्चन है, सेरीकल्चर किस कृषि से संबंधित है? आपने सारे नाम सुने होंगे ना, एपीकल्चर, सेरीकल्चर। तो सेरीकल्चर का मतलब होता है रेशम कीट पालन, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रेशम कीट पालन। इसमें आपके सामने क्या रहेगा, एक क्वेश्चन होगा, उसके सामने चार ऑप्शन रहेंगे और स्क्रीन पे आपको पहले आंसर देखने को नहीं मिलेगा, ताकि आप वीडियो को पोस्ट करके आंसर सोच सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन का लेवल देख सकते हैं कि आपने कितनी सही लेवल की प्रिपरेशन की है। तो सेरीकल्चर का मतलब होता है रेशम कीट पालन। इसमें हम किसी, मैं किसी भी क्वेश्चन की आपको ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगी, आंसर की ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगी, क्योंकि हम इसमें क्विक रिवीजन कर रहे हैं। अगर आपको किसी टॉपिक में कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उस पर सेपरेट वीडियो अपलोड कर लूँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में खड़ीन का आविष्कार किया गया था, किसने किया था खड़ीन? उसका आविष्कार किया था ऑप्शन नंबर जो दो है इसका आंसर, जैसलमेर के पालीवार ब्राह्मणों ने खड़ीन का आविष्कार किया था। इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव डीजल के उत्पादन में प्रयुक्त होता है। तो जैव डीजल, सॉरी जो जैव डीजल है उसके उत्पादन में प्रयुक्त होता है, ये तीनों ही चीजें उपयुक्त सभी इसका आंसर है। जेस्ट्रोफा कर्कस, रतनजोत और करांजा, ये तीनों ही जैव डीजल में यूज होने वाले, मतलब जैव डीजल में यूज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय समन्वित विकास परियोजना द्वारा विकसित किस्म डब्ल्यू वन टू सिक्स किस फसल की किस्म है? तो आपको एक तो ये पता करना, मतलब पता लग गया कि जो डब्ल्यू वन टू सिक्स है, पहले मैं इसका आपको आंसर बता दूं, वो मक्का की किस्म है। और आपको ये पता चल गया कि इसको विकसित किसने की थी, अखिल भारतीय समन्वित विकास परियोजना द्वारा इसे विकसित किया गया था। तो जो डब्ल्यू वन ट्वेंटी सिक्स है वो मक्का की किस्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रतनजोत कहाँ से लाया गया था? इससे पहले वाले एक वीडियो में हमने रतनजोत के बारे में पढ़ा था जो जैव डीजल में यूज होता है। तो रतनजोत लाया गया है दक्षिण अफ्रीका से, तो दक्षिण अफ्रीका इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थित है उदयपुर में। उदयपुर इसका करेक्ट आंसर है। एग्जाम में से डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, जो Reet और इस टाइप के एग्जाम होते हैं। अगर आप आरएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन कम पूछ के कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या है कि आपके सामने दो कथन दिए जाएंगे और उनमें आपको पूछा जाएगा कि इसमें से कौन-कौन से कथन सही है। तो जब तक आपको पूरी जानकारी नहीं होगी आप उसका आंसर नहीं दे पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि एवं ग्रामीण विकास क्रियाओं की सभी प्रकार की साख आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाली एकमात्र संस्था कौन सी है? किसकी पूर्ति करने वाली? कृषि एवं ग्रामीण विकास क्रियाओं की सभी प्रकार की साख आवश्यकताओं को पूरा करने वाली जो संस्था है वह है नाबार्ड। तो नाबार्ड का जो फुल फॉर्म है वह है राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक होता है नाबार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औषधीय महत्व की सोनामुखी की पत्तियों का निर्यात किस जिले से होता है? जो सोनामुखी की पत्तियां होती है उसका जो यूज किया जाता है वो औषधियों में किया जाता है और इसका जो निर्यात है वह किया जाता है जोधपुर जिले से। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिणी राजस्थान के गरीब व आदिवासी बाहुल्य क्षेत्रों की प्रमुख फसल कौन सी है? सबसे पहले पूछा गया है दक्षिणी, ये जैसे राजस्थान है तो दक्षिणी राजस्थान की जो आदिवासी हैं उनकी प्रमुख फसल है कांगड़ी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसल उत्पादन की दृष्टि से राज्य का प्रमुख जिला कौन सा है? तो फसल फसल नहीं सॉरी फल उत्पादन की दृष्टि से राज्य का प्रमुख जिला कौन सा है? तो वह है श्री गंगानगर। यहाँ पे फलों का उत्पादन अधिक होता है। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने राजस्थान जीके के कुछ आ, कुछ क्या दस इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के बारे में देख लिया। अगर आपको मेरी वीडियो सीरीज़ पसंद आती है तो आप उन्हें लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और यूट्यूब के मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आप मेरी आने वाली हर वीडियो से अपडेट होते रहेंगे। अगर आप मुझसे किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप मुझसे अगर आप इस सीरीज़ में ज़्यादा क्वेश्चन चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.